नमस्कार दोस्तों मैं ललन ठाकुर एंसी इयाटी हिस्ट्री एस्टेंडर 12 के साथ है एस्टेंडर 12 के लिए एंसी इयाटी हिस्ट्री का आज ये इस पाठ का सेकेंड वीडियो है यात्रियों के नजरिये से इस देश में बहुत सारे यात्री आये और उन यात्रियों ने जो अपना लेखन प्रस्तुत किया विरितांत सुनाया उन विरितांतों के अधार पर भी इस देश को भारत को समझने में बहुत सहायता मिलती है तो उसके अंतरगत आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि फ्रांसवा बर्नियर फ्रांसवा बर्नियर नाम का एक यात्री हिंदुस्तान आया तो उसने किस रूप में इस देश को पाया तो प्रस्तूत है आपकी सेवा में फ्रांसवा बर्नियर था क्या तो वह एक विशिष्ट चिकित सक था कौन था फ्रांसवा बर्नियर नाम था उसका फ्रांसवा बर्नियर पिशिष वह एक चिकित सक था लगभग पंद्रा सो इस्वी में भारत में पूर्तगालियों के आगमन के पस्चात उनमें से कई लोगों ने भारतिये सामाजे गिरीती रिवाजों तथा धार्मिक प्रथाओं के विशय में विस्तरित वृतांत लिखे उनमें से कुछ चुनिन्दा लोगों जैसे जेसूइट रॉबर्टो नोबिली ने तो भारतिये ग्रंथों को इरोपिये भाषाओं में अनुवादित भी किया सबसे प्रसिद्ध यूरोपिये लेखकों में एक नाम जुआर्ते बरवौसा का है जिसे ने दक्षिन भारत में वियापार और समाज का एक विस्तरित विवरन लिखा कालांतर में 1620 के बाद भारत में आने वाले डच, अंग्रेज तथा फ्रांसिसी यात्रियों की संख्या बढ़ने लगी थी इनमें एक प्रसिद्ध नाम फ्रांसिसी जवहरी जों बैक्टिस्ट टैवर्नियर का था काथा जिसने कम से कम चाह बार भारत की यात्रा की, वह विशेश रूप से भारत की व्यापारे की स्थितियों से बहुत प्रभावित था और उसने भारत की तुरना इरान और आटोमन समराज से की इनमें से कई यात्री जैसे इतालिवी चिकित्सक मनू की कभी भी यूरूप वापस नहीं गए और भारत में ही बस गए फ्रांस का रहने वाला फ्रांसवा बर्णियर एक चिकित्सक राइनीतिक दार्शनिक तथा एक इतिहासकार भी था कई और लोगों की तरह ही वह मुगल समराज में आवसरों की तलाश में आया था 1656 से 1668 तक भारत में 12 वर्स तक रहा और मुगल दर्बार से नजदी की रूप से जुरा रहा पहले समराज शाह जहां के जिस्ट पुत्र शिकोह के चिकित्सक के रूप में और बाद में मुगल दर्बार के एक आर्मीनियाई अमीर दानिशमंद खान के साथ एक बुद्धिजीवी तथा वाग्यानिक के रूप में पुर्व और पश्टिम की तुलना बर्णियर ने देश के कई भागों की आतला की और जो देखा उसके विशय में विवरन लिखे वह सामान्यतह भारत में जो देखता था उसकी तुलना यूरोपीय स्थिती से करता था उसने अपनी प्रमुक्रिती को फ्रांस के शाशक लूई चोदहुए को समर्पित किया और उसके कई अन्य काड़े प्रभावशाली अधिकाडियों और मंद्रियों को पत्रों के रूप में लिखे गये थे लगभग प्रतेक द्रिश्टांत में बर्णियर ने भारत की स्थिती को यूरोप में हुए विकास की तुलना में दैनिये बताया जैसा कि हम देखेंगे उसका आकलन हमेशा साटीक नहीं था फिर भी जब उसके काड़े प्रकाशित हुए तो बर्णियर के वरितांत अधिक प्रसिद्य हुए बर्णियर के कारें फ्रांस में 1670 से 71 में प्रकाशित हुए थे और अगले पांच वर्षों के भीतर ही अंग्रेजी, डच, जर्मन तथा इतालवी भासाओं में इनका अनुवाद हो गया 1670 और 1725 के बीच उसका वरितांत फ्रांसीसी में आठ बार पुरर्ण मुद्रित हो चुका था और 1684 तक यह तीन बार अंग्रेजी में पुरर्ण मुद्रित हुआ था यह अर्बी और फार्सिव रितांतों जिनका प्रसार हस्त लिपियों के रूप में होता था और जो 1800 से पहले समान्ने तह प्रकाशित नहीं होते थे के पूरी तरह विपरीत था एक आपरिचित संसार की समझ वबाप समझ अल बरूनी अल बिरूनी तुधा संस्कृत वादी परंपड़ा समझने में बाढ़ाएं और उन पर विजय जैसा कि हमने देखा है यात्रियों ने उप महादुईप में जो भी देखा समझने तह उसकी तुलना उन्होंने उन प्रथाओं से की जिनसे वे परिचित थे प्रते की आत्रिय ने जो देखा उससे समझने के लिए एक अलग विधी अपनाई उदाहरन के लिए अल बिरुणी अपने लिए निधारित उद्दिश्य में नहित समस्याओं से परचित था उसने कई अवरोधों की चर्चा की है जो उसके अनुसार समझ में बाधक थे इनमें से पहला अवरोध भाषा थी उसके अनुसार संस्कृत, अर्बी और फारसी से इतनी भिन्य थी कि विचारों और सिध्यांतों को एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुबादित करना आसान नहीं था उसके द्वारा चिन्हित दूसरा अवरोध धार्मिक अवस्थ था और प्रथा में भिन्यता थी उसके अनुसार तीसरा अवरोध अभिमान था यहां रोचक बात यह है कि इन समस्चाओं की जानकारी होने पर भी अल बिरूनी सलगभग पूरी तरह से ब्रहमनों दोरा रचित कृतियों पर आस्रित रहा उसने भारतिय समाज को समझने के लिए अकसर वेदों पुरानों भग वीवषण के अल बिरूनी ने अन्य समुधायों में पर्ति रूपों की खोज के माध्यम से जाती व्यवषण को समझने और व्याख्या करने का प्रयास किया उसने लिखा कि प्राजीन भारस में चार सामाजिक वर्गों की मननता को मननता थी घोरसवार, शाशक वर्ग, भिक्षू, आनुष्ठानिक पुरोहित तथा चिकित सक, खगोल शास्त्री तथा अन्यवैग्यानिक और अन्तमे कृशक तथा शिल्पकार दूसरे शब्दों में वहयह दिखाना चाहता था कि ये समाजिक वर्ग केवल भारत तक ही सिमित नहीं थे इसके साथ ही उसने यह दर्शाया कि इसलाम में सभी लोगों को समान माना जाता था और उनमें भिन्नताएं केवल धार्मिक्ता के पालन में थी जाती व्यवस्ता के संबंध में ब्रहमन वादी व्यक्षया को मनने के बावजूद अल्बिरूनी ने अपवित्रता की मननता को अस्विकार किया उसने लिखा कि हर वह वस्तु जो अपवित्र हो जाती है अपने पवित्रता की मूल इस्थती को पुना प्राप्त करने का प्रयास करती है और सफल होती है सूरे हवा को स्वच बनाता है करता है और समुदर में नमक पानी को गंदा होने से बचाता है अल्बिरुनी जोड़ देकर कहता है कि यदि ऐसा नहीं होता तो पिर्थवी पर जीवन और संभव होता उसके अनुसार जाती ववस्था में सन्निहित अपवित्रता की अवधारना प्रकृत्य के नियमों के विरुद्ध थी जैसा कि हमने देखा है जाती ववस्था के विशयवे अल्बरुनी का विवरन उसके नियामक संस्कृत गरंथों के अध्ययन से पूरी तरह से गहनता से प्रभावित था इन ग्रंथों में ब्रहमनों के द्रिष्टिकोन से जाती विवस्था को संचालित करने वाले डियमों का प्रतिपादन किया गया था लेकिन वास्तविक जीवन में यह विवस्था इतनी भी कड़ी नहीं थी उदाहरन के लिए अत्ययंज अत्ययंज शाब्दिक रूप में ववस्था से परे नामक शेनियों से शमन्नेता या अपेखा की जाती थी किवे किसानों और जमीनदारों के लिए रास्ता सस्ता स्रम उपलब्द कराएं। अन्यता अध्याय आठ में देखिए दूसरे शब्दों में हाला कि ये अकसर समाजित प्रतारणा का शिकार होते थे फिर भी इन्हें आर्थिक दंत्र में शामिल किया जाता था। अत्यांज इबन बतूता तथा अंजाने को जानने की उतकन था। पवित्र पूजा स्थलों को देखा विद्वान लोगों तथा शाषकों के साथ समय भी ताया कई बार काजी के पद पर रहा तथा शहरी केंद्रों की विश्ववादी संस्कृती का उपभोग किया जहां अर्वी, फार्सी, तुर्की तथा अन्य भाषाएं बोलने वाले लोग, विचारों, सूचनाओं तथा उपाख्यानों का आदान परदान करते थे, इनमें अपनी धर्म निष्ठता के लिए परसिद्ध लोगों की ऐसे राजाओं जो निर्दाई तथा दयावान दोनों हो सकते थे की तथा समान पूर्शूं और महिलाओं तथा अन्य करने के लिए किया जाता था कि स्रोता अथवा पाठक सुदूर पर अपने सुगमे देशों के वित्धंतों से पूरी तरह प्रभावित हो सकें नारियल तथा पान इबन बतूता की चित्रन की विधियों के कुछ बेहतरीन उदाहरन उन तरीकों से मिलते हैं जिनमें वह ना इबन बतूता और भारतिये शहर इबन बतूता ने उप महादोईप के शहरों को उन लोगों के लिए व्यापक आवसरों से भरपूर पाया जिनके पास अविश्यक इच्छा, साधन तथा कौशल था ये शहर घणी आबादी वाले तथा संबर्ध थे सिवाए कभी-कभी य इबन बतूता के वृत्तांत से ऐसा परतीत होता है कि अधिकांश शहरों में भीर भारवाली सरकें तथा चमक दमक वाले और अंगीन बाजार थे जो विविध प्रकार की वस्तूओं से भड़े रहते थे इबन बतूता दिल्ली को एक बड़ा शहर विशाल आबादी वाला तथा भारत में सबसे बड़ा बताता है दौलतावाद महराश्ट में भी कम नहीं था और आकार में दिल्ली को चुनावती देता था बाजार मात्र आर्थिक विनिमय के अस्थान ही नहीं थे बलकि वे सामाजिक तथा आर्थिक गतिविधियों के केंदर भी थे अधिकांश बाजारों में एक मस्जित तथा एक मंदिर होता था और उनमें से कम से कम कुछ में तो नर्तकों, संगीतकारों तथा गायकों के सर्वजनिक प्रद्रशन के लिए स्थान भी चिन्हित थे हालां कि इबन बतूता की शहरों की सम्षधी का वर्णन करने में अधिक रूची नहीं थी प्रियासकारों ने उसके विर्द्तांत का प्रयोग यह तर्क देने में किया है कि शहर अपनी संपत्ति का एक बड़ा भाग गाओं में अधिशेश के अधिगरहन से प्राप्त करते थे इबन बतूता ने पाया की भार्दिये क्रिशी के इतना अधिक उत्पादनकारी होने का कारण मिट्टी का उपजाव उपन था जो किसानों के लिए वर्ष में दो फसलें उगाना संभव करता था उसने यह भी ध्यान रखा कि उपमहादूई पीए व्यापार तथा वानिज के अंतर एशियाई तंतरों से भली भाती जुरा हुआ था भारतीय माल की मद्ध तथा दक्षिन पूरवेशिया दोनों में बहुत मांग थी जिसे से शिल्पकारों तथा व्यापाडियों को भारी मुनाफ़ा होता था भारतीय कपड़ों, विशेश रूप से सूती कपड़ा, महीन मलमल, रेशम, जड़ी तथा साटन की अत्यधिक मांग थी इबन बतूता हमें बताता है कि महीन मलमल की कई किश में इतनी अधिक महांगी थी कि उन्हें अमीर वर्ग के तथा बहुत धनाड़ है लोग ही पहन सकते थे संचार की एक अनूठी प्रणारी व्यापाडियों को प्रुट्साहित करने के लिए राज्य विशेश उपाय करता था लगभग सभी व्यापारिक मारगों पर सराय तथा विश्राम गिरी हस्थापित किये गए थे इबन बतूता एक ढाक प्रनाली की कारेकुशलता देखकर चकित हुआ कारेकुशलता देखकर चकित हुआ इसे से व्यापाडियों के लिए ना के वह लंबी दूरी तक सुचना भेजना और उधार प्रसित करना संभव हुआ बलकि अल्प सुचना पर माल भेजना भी डाक प्रनाली इतनी कुशल थी कि जहां सिंध से दिल्ली की यात्रा में पचास दिन लगते थे वहीं गुप तुचरों की खबरें सुल्तान तक इस डाक ववस्था के माध्यम से मात्र पांच दिनों में पहुँच जाती थी बर्नियर तथा अपविक्षित पूर्व जहां इबन बतुता ने हर उस चीज का वर्णन करने का निश्चे किया जिसे ने उसे अपने अनुठय पन के कारण प्रभावित किया और उत्सुक किया वहीं बर्नियर एक भिन्य बुद्ध जीवी परंपरा से सम्मंधित था उसने भारत में जो भी देखा वह उसकी समण रूप से ईरोप और विशेश रूप से फ्रांस में व्याप्त स्थितियों से तुलना तथा भिन्यता को उजागर करने के प्रती अधिक चिन्तित था उसे सुरूप से वे स्थितियां जिन्हें उसने अवसरवादी पाया उसका विचार निती निर्मतावन तथा बुद्ध जीवी वर्ग को प्रभावित करने का था ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि वे ऐसे निर्णे ले सके जिन्हें वह सही मानता था बर्णियर के ग्रांथ है बर्णियर के ग्रांथ है ट्रेवल्स इंदा मुगल एंपायर अपने गहन प्रेक्षन अलोचनात्मक अंतरद्रिष्टी तथा गहन चिन्तन के लिए उलेखनिये है कौन किताब ग्रेंथ है उसका नाम है ट्रेवल सिंदा मुगल एंपायर बर्णियर ने लिखा उसके विर्टांत में की गई चर्चाओं में मुगलों के इतिहास को एक प्रकार के वैश्विक धाचे में अस्थापित करने का प्रयास किया गया है वह निरंतर मुगल कालीन भारत की तुलना तदकालीन यूरोप से करता रहा समन्नत या यूरोप की स्रेश्टता को रिखांकित करते हुए उसका भारत का चित्रन दूई विपरित्ता के निमूने पर अधारित है जहां भारत को यूरोप के परतिलोम के रूप में दिखाया ग जिससे भारत पश्चमी दुनिया को निम्न कोटी का प्रतीत हो। सारी भूमी का स्वामी था जो इसे अपने अमीरों के बीज बारता था और इसके अर्थ ववस्था और समाज के लिए अनर्थ कारी परिनाम होते थे। बनाए रखने और उसमें बहुतरी के लिए दूरगाय में निवेश के प्रती उदासीन थे। इस प्रकार निजी स्वामित्यों के अभाव ने बहतर भूमी थारकों के वर्ग के उदय जैसा कि पश्टमी यूरोप में कोरों का जो भूमी के रख रखाओ वो बहतरी के प्रती सोजग रहते। इसी के चलते क्रिसी का समान रूप से विनाश किसानों का असीम उत्पिरन तथा समाज के सभी वर्गों के जीवनस्तर में अनुवरत पतन की स्थिती उत्पन्न हुई सिवाए शाशक वर्ग के। इसी के विस्तार के रूप में बर्णियर भारतिय समाज को दरिद्र लोगों के समरूप जनसमूह से बना वर्णित करता है। भारत में मध्य के स्थिति के लोग नहीं हैं। या तो अमीर हैं या गरीब हैं। तो बर्णियर ने मुगल समराज को इस रूप में देखा इसका राजा भिखाडियों और कुरूड लोगों का राजा था। पिखाडियों और कुरूड लोगों का राजा था। इसके शहर और नगर विनाष्ट तथा खड़ाब हवा से दूसित थे और इसके खेत जारीदार तथा घातक दलल से भड़े हुए थे। और इसका एक मतले कहीं कारण था राजगिये भूस्वामित्वा। अश्ड़ की बात यहा है कि एक भी सरकारी मुगल दस्तावेज यह इंगित नहीं करता कि राज यही भूमी का एक मतल स्वामी था। होती है ना कि अपने स्वामित्वाली भूमी पर लगान। ऐसा संभव है कि एरोपिये यात्री ऐसी मागों को लगान मानते थे क्योंकि भूमी राज़ास्वा की मांग अक्सर अब भूम बहुत अधिक होती थी लेकिन असल में यह ना तो लगान था ना ही भूमी कर बलकि उपज़ पर लगने वाला कर्था अधिक जानकारी के लिए ध्याय आठ देखिए बर्नियर के विवरानों ने अठाड़ावी शताब्दी से पस्टिमी विचारकों को प्रभावित किया। फ्रांसिसी डार्शनिक मौन्टेस्क्यू ने उसके विर्तान्त का प्रयोग प्राच्य निरंकुष्वाद के सिध्यान्त को विक्सिद करने में किया जिसके अनुसार एशिया प्राच्य अथवापूर्व में शाषक अपनी प्रजा के ऊपर निर्बाद प्रभुत्व का उपभूग करते थे जिसे दास्ता और गरीवी की स्थितियों में रखा जाता था इस तर्क का आधार यह था कि सारी भूमी पर राजा का स्वामित तो होता है तथा निजी संपत्ति अस्थित्यों में नहीं थी इस दृष्टिकोन के अनुसार राजा और उसकी अमीर असर कर पाता था उनुश्मी स्थाबदी में कार्ल मार्क्स ने इस विचार को यह शियाई उत्पादन शैली के सिध्यांत के रूप में और आगे बढ़ाया उसने अतर्क दिया कि भारत में उपनिवेश्वाद से पहले अधिशेश का अधिग्रहन राज्जी द्वरा होता इससे एक ऐसी समाज का उद्वव हुआ जो बड़ी संख्या में स्वायत तथा अंतरिक रूप से समतावादी ग्रामीर समुदायों से बना था इन ग्रामीर समुदायों पर राजकी दरबार का नियंतरन होता था और जब तक अधिशेश की आपूर्ती निर्वेग्र जाती थी इनकी स्वायतता का सम्मान किया जाता था यह एक वी निश्क्रिय प्रणाली मानी जाती थी परंतु जैसा कि हम देखेंगे ग्रामीर समाज का यह चित्रन सचाई से बहुत दूर था बलकि 16 और 17 शताबदी में ग्रामीर समाज में तरित्रिक रूप से बड़े पै इन दोनों के बीच में बड़ा किसान था जो किराय किस्रम का प्रियोग करता था और माल उत्पादन में संलगन रहता था साथ ही अप एक शक्र छोटे किसान भी थे जो मुश्किल से ही निर्वहन लायक उत्पादन कर पाते थे एक अधिक जटिल सामाजिक सच्चाई हाला क कि मुगल सराज्य को निर्वहन को शुरूप देने की तनमयता असपस्ट है लेकिन उसके विवरन कभी कभी एक अधिक जटिल सामाजिक सच्चाई की और इशारा करते हैं तो मेरे दोस्तों एक अधिक जटिल सामाजिक सच्चाई से हम लोग इसके बात के वीडियो में देखेंगे तब तक के लिए धन्यवाद